आजी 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 आगे एक पाक कहने थी इससे ज्यादा कि आपको अपने क्रीब लाओं कि आप यूट्यूब पर आकर भी आपको अपनी वीडियो ना दिखाओं तो जी में हम पहुंच जोगे हैं बैजनर मंदर यह मारा जाता है नंदी जी कहां में अगर कोई भी बात बोल आजी आगे हम हैलो जी कैसे हो क्या हाला है वेल्कुन में यूट्यूब चैनल मैसल फिर से में आपके साथ आज हम जा रहे हैं बैजनर मंदर जो कि पड़ता है डिस्टी कांगना में बहुत ही अच्छा मंदिर है और मैं हूं टी प्लांट्स के आसपास जो कि आप देख पा आपको अपने क्रीब लाओं कि आप यूट्यूब पर आकर भी आपको अपनी वीडियो ना दिखा हूं कि यहां यहां से डैस नात है पूरे दस किलो मेटर नीचे की और जाना है हम पहुंचे हैं यहां मैंने अपनी बाइक को यहां खड़े कर दी दिया है हम जाएंगे कि अब इस सारा ही विजार है बजार से होकर आपको जाना बढ़ेगा अब आप कि अब अब कि अब बेजनात के फर्ड में पूंचे हैं जाने ही शुआज़ाज़गी कि अब बेजनात के फरंट पार्ट में अब अंदर की और जाएंगे अपनी शुज़गरा खोलेंगे एंड आपको अंदर का व्यू बताएंगे कि कैसा आया अंदर हम जाएंगे इस सफवाली सांग से अब जैसे कि यहां लिखा गया है कि क्रिप्या जो भी जूते चप्पल हैं इसाड़ तारें अब में सेट जाएंगे और यह है पीपल का पेड़ कि अब देख पा रहे हो नीचे थोड़ा सा शैड़ कर रहा है और यह थोड़ा सा ग्राउंड है बैठने के लिए और सामने भी पीपल का पेड़ी है अब चूते वोगरे यहां उतारे जाते हैं अब जाएंगे ऊपर की और देखा जाए तो आपको सामने फ्लै मिल जाएगा आए हमें जाना इदर से को एंट्रेस पे ही नंदी जी मिल जाएंगे और यह माना जाता है नंदी जी के कार में अगर कोई भी बात बोली जाए वो सची होती है मन की सच में हो जाती है और मनत जो भी माना होगे वो सच में भरी हैगी जाती है मंदर की पहले बैक साइड में आपको बताते हैं सामने आप देख सकते हैं कि जो भी विछ वहान वेरा बार बार बार्वान वेरा बार था उनकी यह सामने हैं आप की पीछे परवत ही परवत है और आप देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है अद बोधी एक ऐसे लग रहे है शेबलिंग होता है जैसे मंदर की बैकसाट की बारे में बताएं को काफी सही है जो इसकी बनाई हुई चीजे हैं काफी अच्छी है और इस पर भी यह लागू किया गया था कि 1905 के बाद इस पर भी भूकम बाने के बाद काफी कुछ इसका टूट चुका था मंदर का एंग यह शिप जी वहान महता देख लीते हैं और यह जो इसका घंगाचेर का होता है स्तान जलाता है यहां से अब आपको घरवाते हैं थोड़ा संदर की जर्ष्चन इस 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 एंट्रेंस अब दी मंदिर जहां आप जाओगे माता ठेक होगे इस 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 आप देख सकती हैं की शीज़ी लाश्ट सजाऻी रहा है और यह जो भई अधे रहे है पर्शाध यह दान पत्र है संगी अब देख सकते हैं कैसे सजा रहे हैं को फूलों से अब देख सकते हैं कैसे मतलब की मुटने बनाई गही है और यह जोती है जो जगाई जारी है ताहे करें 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 झाल झाल कि अब चाहिए नंदी जी के पास जान रूंगे हैं कान में कुछ पोलेगा है है वे सामने अब देख पारे मंदिर हैं बनाए गहे हैं शोट शोटे शीबलिंग रखे गया यह इन देखिए अब अंदर चलते थे यह कुंदर ही आ है जहां राथकजी और रिष्ट्ट्क्राइन जीने declaring मूर्तिय अ जैसे कि आप साहुने देख परे हैं राताजी और क्रिश्टन जी नीचे माताजी है जैसे अंदर की और आयो तो यहां भी शीबलिंग रिखे गए हैं छोट-छोटे काफी मंदिर बनाए गये हैं अग्धिर पॉड सक्तिव करेंगे को सब्सक्राइब यहां लिखा गया है कि यह गंगाजल आता हैं और लिखा भी गया है नौटिश पर गंगा जेल को पार करना चर्जित है अब कर अब कर एगर है घॉट अब हम सारी साइट करें चुके हैं आप बाहर की उचलते हैं अब तो रहता आपको देख पार है अब जैसे कि यहां से देख पा रहे हो कि क्यों कि अब यज़ी तक काफी भूवान की मूर्ति ही हम लेंगी आप देख पर हैं पारें हम coal कि अब लेर्ग हैं अब भूवान की मोरति हैं है्म ने उल्ने को देख आजिए हैं क काफी जगाँ अर्य काफी अच्छा बना रख़ा है कर दो दिख भारे देख पारे हैं तो पिपल का पेड़ा पीपल के पेड के निची चाते हैं तो पाग के पाते हैं बैटनेंग लिए अस्तान है एंड उसर देख बारे होगो बीपल का रेड़ है थोड़े यहां बैटनेंग लिए इस्तान है कि अंधना रखा है थोड़ी सी बात करी जाए इसकी के बारे में तो यह कांगडा जिलह में बढ़ता है और धर्मिशाला से 56 km की दूरी पर और पालंपूर से 16 km की दूरी पर है एक्चली इसका जो समूतर तल से इसकी जो उचाई है वह बारा सो पचास मेटर है एंड मा क्रिशन चत्रदर्शी के साइब की नायम से थ्वड़ी से जाना जाता है दोंकी सेवड़ी एक्पर? hoom का काम हुआ था पर 1905 में जब भोकम पाया था ना तब यह काफी हार तक तूचुगा था एंड इसका द्वारा काम करवाया था रंजीत सिंग को द्वारा एंड यह काफी मंदल की यूग से चला आता है एंड इसकी कहानी यह एक्षुल में कि जो रावन था ना रावन ने मतल जब काफी घोर तपस्या करी थी घोर तपस्या करने के बाद भी रावन जी को शिप जी नहीं पाएगे थे पर उसके बाद उन्होंने अपने जो दस मुही उनके मूह थे दस मूह थे जो एंड वो उनको ने एक-एक करके अगनी में डालना शुरू कर दिया एंड उनका वो कंडिशन यह रखी गई थी कि आपको यह शिबलिंग मेरा लेके जाना पड़ेगा एंड रास्ती में कहीं भी रखना नहीं है बच्छा था उसके पास उन्होंने शिबलिंग पकड़ा दी क्योंकि वह थक चुके थे रावन जी है तो रावन ने जब वह पकड़ा हुआ था उसको गालेर को पकड़ा दिया इतना बार ही हो चुका था सब्रबत। और शेखनाए निया तो यहां का बहुत है तो यहां जी का आपको ड़ाईा श्रहिंगी के निते हैं⁂ सब्सक्वी सब्सक्राइब ऑलllesन अपर जहां जाता है कि आप बात खुलो हम दिःता है जो कहा जाए गया है कि जो कि यहां स्थित है एक गंगा नदी है जिसका मैं रिव्यू आपको दिखाऊंगा एंड में कफी अची नदी है आपको नीचे दिखा जा कर दिखाता हूं अम नीचे हम जा रहे हैं शीरी खीर गंगा घाट जो कि नीचे पढ़ता है बिल्कुल यह इसके बैगवार्ड में यह जो कि नहीं अपको बटाँगा निचे जाकर। कर दो जा रहे हैं नीचे के योर और नीचे जो भी घंगा घंगा धर रहा है नीचे बिताते हैं कर दो जी हम यहां पहुंच चुके हैं बिल्कुन नीचे आपको बताता हूं मैं जाकर कि कैसा व्यू है नीचे का इसके आप देख वारे होगे है इसना अच्छा भी हो आ रहा है इसलते हैं नीचे की वह अ हूँ है भी ही कि प्रके मैं करें महतesten नीचे करदेती है हूं मिंहा iba में जल्दी मिलते हैं दूख के साथ आप रहे कि लिए लोग को लाइक करना अब अ कि आग करना सब्सक्राइब чив करना अद्ट यजलु बिलते हैंनु दwn local करना सब्सक्राइब है पुम पलाई झाल